हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, कैसे हो? देखिए ब्लाउज पीस के बचे हुए टुकड़े का हम आज Reuse करेंगे। तो टेन बाय सिक्स इंचेस के मैंने दो पीस लिए हैं, नॉन वन फॉर्म लिया है, इसके ऊपर सीधी सीधी लाइनें करके हम स्टिच करेंगे। देखिए तो ऐसे हमें सीधा सीधा स्टिच करना है और दो पार्ट हमने ऐसे रेडी कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ से ऊपर से राउंड शेप देना है और वही नाप से दूसरा पार्ट भी आपको कट कर लेना है। तो ये दो पार्ट हमने कट कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फोर इंचेस पे मार्क कर लीजिए और दूसरी साइड भी आपको फोर इंचेस पे मार्क कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हम फोर इंचेस पे मार्क किया है, उसका नाप लेंगे। तो नीचे का बॉर्डर हमें कितना लेना है, आप इस तरीके से मार्क करके ले सकती हैं। देखिए ये, और ऊपर हमने 19 इंचेस का देखिए ये बॉर्डर लिया है जो हमने नाप लेके लिया है। और यहाँ पे 2 इंचेस का, यहाँ पे आप जितना भी चाहे बड़ा ले सकती हैं। तो अब हमने जहाँ पे मार्क किया था वहाँ से स्टिच करेंगे और थोड़ा सा खुला छोड़ेंगे। तो ये हमने देखिए खुला छोड़ा है। अब ऊपर का आप नाप ले लीजिए इस तरीके से। देखिए जो जोड़ना है उसका भी आपको मार्जिन का भी एक्स्ट्रा रखना है, उसका ध्यान रखें। तो 11.5 इंचेस की हम जिप लेंगे, ऊपर दो जिप हमने ली और तीन पार्ट नॉन ऑन के लिए हैं। यहाँ पे आप सूट का जो बचा हुआ कपड़ा होता है ना अस्तर का, वो भी ले सकते हैं। ट्वेल्व बाय सेवन इंचेस के ये तीन पार्ट हैं। अब देखिए एक पार्ट लीजिए और यहाँ पे सीधा स्टिच कर लीजिए। उसके बाद दूसरा पार्ट लीजिए और इसे सीधा स्टिच कर ले। स्टिच करने के बाद देखिए सेंटर में हम एक स्ट्रिप लेंगे ट्वेल्व बाय वन पॉइंट फाइव इंचेस के, इसे ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे स्टिच करें और फिर दूसरी साइड भी आपको फोल्ड कर लेनी है। उसके बाद दोनों साइड जो दो नॉन उनके पार्ट है उसे अटैच करने हैं ऐसे देखिए। और सेम वही तरीके से आप दूसरी साइड भी नॉन उन का पार्ट अटैच कर लीजिए। और ये देखिए हमने ये रेडी कर लिया है। अब आपको जिप के अंदर रनर डाल देना है। तो ये हो गया। अब नीचे से नॉन ऑन के तीन पार्ट पकड़िए, यहाँ तक दोनों साइड स्टिच कर लीजिए, ऊपर थोड़ा सा छोड़ दीजिए और स्टिच करें दोनों साइड। अब देखिए ये मैंने एक स्ट्रिप ली है जिसका नाप 15 बाय 1.5 इंचेस है। इसे आपको ऐसे फोल्ड करना है और सीधा स्टिच कर लीजिए।
और देखिए यहाँ पे आपको इसे यहाँ पे अटैच कर लेना है और ये पॉकेट है ना, वो नीचे से पीछे की ओर पुश करके इसे अटैच कर कीजिए और इसे आपको यहाँ पे अटैच करना है। देखिए इस तरीके से ऐसे अटैच करना है। तो यहाँ पे आपको स्टिच कर लीजिए और फिर आपको यहाँ से स्टार्ट करना है जोड़ना। और यहाँ पे आपको स्टिच कर लेना है। और ये जो खुला है ना, वो भी हम स्टिच करके जोड़ लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, दूसरा पार्ट जो है वो लेना है और देखिए यहाँ से कॉर्नर से पकड़िए, पूरे राउंड में आपको स्टिच कर लेना है। तो ये हो गया हमारा रेडी। अब हम इसे यहाँ से ओपन कर लेंगे और ये जो नीचे खुला है उसे स्टिच कर लेंगे। तो ये हमारा मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र रेडी हो गया और इसे बैग की तरह हैंगर लगाने हैं तो वो भी आप लगा सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पे बड़े-बड़े दो पॉकेट हो गए हैं। तो अब हम इसी में से बचे हुए दूसरा कपड़ा है जिसका यूज़ करेंगे। तो हमारा सेकंड आइडिया है। और ये देखिए कितनी प्यारी सी ब्यूटीफुल सी हमारी बैग हो गई है रेडी। तो ये रहा उसी में से बचा हुआ कपड़ा जिसका हम आज यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ से सेवनटीन बाय टेन इंचज़ का पार्ट लीजिए और इसी के नाप से मैंने नॉन वन कट किया है और इसे ऐसे थ्री पार्ट में डिवाइड कर लीजिए। तो 5.5 इंचज़ का ये हो रहा है, ऐसे वहाँ पे मार्क कर लीजिए। तो यहाँ पे जो हमने मार्क किया है वहाँ पे लाइन कर देंगे। उसके बाद मैंने ये थ्री स्ट्रिप ली है। यहाँ पे आप सूट का बचा हुआ कपड़ा ले सकती हैं। टेन बाय थ्री इंचज़ की ये थ्री पीसेस है। इसे ऊपर से आपको ऐसे फोल्ड करके स्टिच करना है। तो ये देखिए ये स्टिच हो गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसे अटैच करना है ऐसे इस तरीके से आपको रखना है, ऊपर से थोड़ी थोड़ी जगह रख के और स्टिच कर लेना है सेंटर में और पूरे राउंड में। तो इस तरीके से आपको स्टिच करना है। देखिए पहले पहली स्ट्रिप अटैच कीजिए, उसके बाद आपको दूसरी करनी है। ऊपर से आपको थोड़ी सी जगह छोड़ देनी है, इतना ध्यान रखना है।
तो ये तीनों पार्ट अटैच करने के बाद आपको यहाँ पे स्टिच कर लेना है। तो ये यहाँ पे आप एटीएम कार्ड, पान कार्ड जो भी रखना है वो रख सक-, रख सकते हैं। 11 बाय 5.5 इंचज़ का ये पार्ट लेना है, इसे ऐसे फोल्ड करके स्टिच कर लीजिए और ये पार्ट आपको यहाँ पे अटैच करना है। और यहाँ पे हमने ले लिया है 11.4.5 इंचेस और इसमें हम जिप अटैच करेंगे और सीधा स्टिच कर लेंगे। और फिर यहाँ पे आपको प्रेस स्टिच करना है और इसके अंदर हम रनर डाल देंगे। इसे आपको यहाँ पे अटैच कर लेना है। देखिए इस तरीके से आपको अटैच करना है। अब देखिए ये पूरा रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और ऐसे राउंड शेप दे देंगे यहाँ पे। उसके बाद मैंने ये वेलक्रो ले लिया है, एक हम यहाँ पे अटैच करेंगे। आप चाहें तो मैग्नेट बटन भी अटैच कर सकती हैं। और देखिए ये जो पार्ट हमने कट किया था इसके ऊपर उल्टा रख के पूरे राउंड में स्टिच करें और ऊपर से खुला रखना है ऐसे। ये जो राउंड है वहीं पे हमें स्टिच करना है। देखिए इतने तक हमने स्टिच किया है और थोड़ा सा खुला छोड़ा है। यहाँ पे आपको कट लगाना है जो एक्स्ट्रा है और राउंड शेप है वहाँ पे हम छोटे-छोटे नॉचेस पे लगा देंगे ताकि अच्छी सी फिनिशिंग आए जब हम इसे सीधा करें। और इसे ऐसे फोल्ड कर लें और सीधा स्टिच कर लीजिए और टॉप स्टिच कर लीजिए पूरे में। और देखिए यहाँ पे हमें ऐसे मार्क करना है और दूसरा जो वेलक्रो है वो अटैच कर लेना है यहाँ पे।
अब देखिए यहाँ पे ये पॉकेट हो गए हैं। यहाँ पे आप कोई भी मनी वगैरह पैसा रख सकते हैं। यहाँ पे आप बैंक की जो बुक होती है वो रख सकते हैं, एटीएम, पान कार्ड सब कुछ रख सकते हैं। और ये क्लच बैग रेडी हो गया। तो आपको ये दो आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं ऐसे नए आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।